आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हाय एवरीवन, यहाँ पर क्वेश्चन में दिया जा रहा है कि which of the followingis not a water borne disease. ठीक है, कौन जो है वाटर बॉर्न डिसीज नहीं है। ठीक है, ध्यान रखना नॉट लिखा हुआ है। तो वाटर बॉर्न डिसीज जो है वो जो आपके होते हैं वाटर बॉर्न डिसीज, ठीक है, ये आपके कौन से होते हैं ये हमको बताना है। ठीक है, तो water borne, water borne disease जो है ये acquired by, they are acquired, acquired by ingesting, ठीक है, ये क्या है, जब हम लोग इंजेस्ट करते हैं, इंजेस्टिंग कंटामिनेटेड वाटर, ठीक है, ये आपके जो है कंटामिनेटेड वाटर होगा, ये अगर हम लोग इंजेस्ट करते हैं तो हमको जो है ये वाटर बॉर्न डिसीज जो है हो जाते हैं। ठीक है, तो वाटर बॉर्न डिसीज जो है ये इस तरीके से आपका होगा। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कॉलेरा, ठीक है, तो कॉलेरा जो है ये आपका वाटर बॉर्न डिसीज है, क्योंकि आपका जो कॉलेरा, कॉलेरा है ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन, और ये वाटर बॉर्न डिसीज है। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन मतलब जो आपका पैथोजन है, बैक्टीरिया है, उसका नाम क्या है, इसका नाम है विब्रियो कोलेरा। ठीक है, तो इसका नाम लिखें विब्रियो कोलेरे, विब्रियो कोलेरे। ठीक है, ये पैथोजन जो है ये इसको जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कॉज करता है। ठीक है, जो आपका कॉलेरा होता है। इसके बाद आता है ऑप्शन नंबर टू ट्यूबरक्यूलोसिस। ठीक है, सो ट्यूबरक्यूलोसिस मतलब जो हम जनरली जानते हैं उसको क्या बोलते हैं, टीबी। ठीक है, तो ये आपकी टीबी जो है इज, ये भी आपका जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल डिसीज। ठीक है, तो ये बैक्टीरिया द्वारा बैक्टीरिया द्वारा जो है ये डिसीज जो है होती है, तो इट इज़ अ बैक्टीरिया, मतलब बैक्टीरियल डिसीज। तो ट्यूबरकुलोसिस में जो बैक्टीरिया होता है वो आपका कौन सा आ, जो कॉज करता है इसको, माइको बैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस। ठीक है, ट्यूबरक्यूलोसिस। ठीक है, ये आपका जो है पैथोजन होता है जो आपका टीबी को कॉज करता है। It is not a water borne disease. ठीक है, नॉट वाटर बॉर्न disease, ठीक है, ये वाटर बॉर्न डिसीज नहीं है, ठीक है, इसलिए जो हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू, क्योंकि नॉट पूछा था, ठीक है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं टाइफाइड, ठीक है। तो टाइफाइड जो है ये आपका वाटर बॉर्न डिसीज है, टाइफाइड जो है, टाइफाइड, तो ये जो है ये आपका वाटर बॉर्न डिसीज है, ये भी आपका वाटर बॉर्न डिसीज है, और ये भी आपका डाइसेंट्री भी होता है, ठीक है, और ये नहीं होता, ठीक। तो टाइफाइड भी आपका वाटर बॉर्न डिसीज है, और टाइफाइड में जो आपका यहाँ पर ये भी आपका एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, और बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो है टाइफाइड को कॉज करने वाला जो बैक्टीरिया होता है वो आपका क्या सा है, सलमोनेला, सलमोनेला टाइफी, ठीक है, ये आपका जो है बैक्टीरिया है, ये इसके द्वारा जो है टाइफाइड जो है कॉज किया जाता है। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं डाइसेंट्री, ठीक है। डाइसेंट्री भी आपका ये जो वाटर बॉर्न डिसीज है, डाइसेंट्री, ठीक है, और ये जो डाइसेंट्री है it is an infection in your intestines that causes blood bloody diarrhoea, ठीक है, ये सीवियर डायरिया कहलाता है, bloody diarrhoea. It can be caused by a parasite और बैक्टीरिया, ठीक है, तो बोल सकते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन मतलब बोल सकते हैं, या पैरासाइट इन्फेक्शन, तो caused by, caused by parasite और बैक्टीरिया, ठीक है, और ये ब्लडी डायरिया कहलाता है, ठीक है। तो ये भी आपका जो है वाटर बॉर्न डिसीज है। तो आपके टाइफाइड, डाइसेंट्री और कॉलेरा जो वाटर बॉर्न डिसीज है, ये मैंने पहले बता दिया, जो नहीं है ये ये भी हमने देख लिया। तो टीबी, तो option two is the correct answer, ठीक, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।